StudyIQ Bank and SSC शुरुआत से सफलता तक।
Hello students, welcome to StudyIQ Bank and SSC YouTube channel. मेरा नाम है करण सरदाना एंड स्टूडेंट्स मैं आपका स्वागत करता हूं इस स्पेशल 15 मिनट क्वांट सीरीज में, जिसमें हम कंसेप्ट पढ़ने वाले हैं विद इन 15 मिनट। कंसेप्ट के साथ साथ मैं आपको उसके बेस पे जितने क्वेश्चंस बन सकते हैं पेपर में जो पूछे जाते हैं वो भी बताने वाला हूं। तो आज का हमारा कंसेप्ट क्या है स्टूडेंट्स? Speed VS Distance. तो आइए इस पे बात करते हैं कि स्पीड और डिस्टेंस में क्या रिलेशन होता है और इसका यूज हमारे क्वेश्चंस में किस तरह से होता है। तो आइए बात करते हैं इसके बारे में। सो, सबसे पहले आप सब जानते हैं कि जो स्पीड है उसका फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब अगर देखा जाए स्पीड भी ऊपर है, डिस्टेंस भी ऊपर है, इन दोनों में जो रिलेशन निकला वो निकला डायरेक्ट, क्योंकि दोनों ऊपर है। तो स्पीड को हम बोल सकते हैं कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है डिस्टेंस के, जब टाइम आपका सेम होगा, कांस्टेंट होगा। अगर टाइम वही है, आप स्पीड और डिस्टेंस में डायरेक्ट रिलेशन चाहते हैं तो वो रिलेशन हमेशा डायरेक्ट होगा अगर आप उसमें रिलेशन चाहते हैं। अगर स्पीड बढ़ेगी तो आप शायद डिस्टेंस ज़्यादा कवर कर सकते हैं, अगर स्पीड कम होगी तो डिस्टेंस भी कम कवर होगा। कहने का मतलब अगर टाइम सेम है तो जैसे आप स्पीड बढ़ाएंगे उसी तरह से डायरेक्टली डिस्टेंस भी बढ़ेगा। अगर आप स्पीड कम करेंगे तो डिस्टेंस भी कम होगा। यानी कि मैं ये कह सकता हूं कि स्पीड का जो रेशो है अगर दो केस में वही इक्वल होगा उनके डिस्टेंस के रेशो के उन्हीं टू केस में। अगर टाइम सेम है तो जैसे आप स्पीड का रेशो देख रहे हो टू केसेस में, वही उनके डिस्टेंस का भी रेशो होगा। ये सिंपल सा कंसेप्ट मैं आपके लेके आया हूं। आइए इस पे सवाल देखते हैं। कई बार ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि एक व्यक्ति पहले तो किसी और स्पीड पे जा रहा था, अब उसने स्पीड चेंज कर दी और उस वजह से अब वो डिस्टेंस या तो कम जाएगा या फिर ज़्यादा जाएगा। तो आइए देखते हैं ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए तो कैसे करते हैं। क्या लिखा है क्वेश्चन में, एक बंदा 12 की स्पीड पे जा रहा था, बट इंस्टेड ऑफ 12, 12 की बजाय अभी वो जाना शुरू कर देता है 10 की स्पीड पे। तो 12 की बजाय उसने स्पीड क्या की है, 10 की है। और he would have walked 14 kilometre less.
अगर 12 की बजाय स्पीड उसने 10 की है तो फिर 14 किलोमीटर लेस यहाँ पे डिस्टेंस वो कवर कर रहा है, क्योंकि स्पीड कम की है तो फिर डिस्टेंस भी कम चलेंगे। यहाँ पे पूछा क्या है, find the actual distance travelled by him. तो वो पहले एक्चुअली यूजुअली किस कितना डिस्टेंस चलता था, अभी तो शायद वो कम चल रहा है, क्यों? क्योंकि उसने स्पीड कम की है तो डिस्टेंस कम चल रहा है, पर पहले एक्चुअल में कितना चलता था। तो आइए इस सवाल को कैसे करेंगे, आपको समझ आया यहाँ बात किसकी चल रही है, स्पीड की और डिस्टेंस की, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है स्पीड और डिस्टेंस में क्या रिलेशन होता है, डायरेक्ट। जैसे स्पीड कम करोगे वैसे ही डिस्टेंस कम होगा। तो एक चीज देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन में लिखा है स्पीड का रेशो 12 से एक तरह से 10 हो गया। आपने स्पीड 12 की बजाय क्या की, 10 की, तो फिर टाइम क्या लगेगा, टाइम लगेगा इसका इनवर्स, 10 से 12। उल्टा कह सकता हूं, सॉरी टाइम की बात नहीं चल रही, आई एम सॉरी, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे डिस्टेंस की, डिस्टेंस की बात चल रही है। तो डिस्टेंस का जो रेशो है, क्या मैं कह सकता हूं कि ये वही रेशो है जो स्पीड का है? यहाँ बात स्पीड और डिस्टेंस की चल रही है। तो जैसे स्पीड कम हो रही है हम कह सकते हैं डिस्टेंस भी वैसे ही कम होगा। Can I say this? Yes. तो अब ये जो डिस्टेंस में मुझे गैप दिख रहा है एक तरह से, ये गैप मुझे कितना दिख रहा है, ये गैप मुझे दिख रहा है टू, टू किलोमीटर कम चलता दिख रहा है। लेकिन क्वेश्चन में क्या लिखा है कि ये टू नहीं होना चाहिए, ये फोर्टीन होना चाहिए। तो अगर आप टू को फोर्टीन करना चाहते हैं, अगर आप ये टू को फोर्टीन करना चाहते हैं, तो आपको बस इस रेशो को किससे मल्टीप्लाई करने की जरूरत है, सेवन से, क्योंकि ये गैप टू है पर हम टू किलोमीटर कम नहीं चल रहे, फोर्टीन कम चल रहे हैं, इसलिए हम इसे सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व इंटू सेवन आ जाएगा एटी फोर, और यहाँ कितना चल रहा है, टेन इंटू सेवन सेवेंटी। अगर मुझे एक्चुअल वाला बताना है तो ये वाला मेरा आंसर आ जाएगा, यानी कि 84 मेरा आंसर है। अब कितना चलता है पूछ ले प्रेजेंटली, तो आप बोलेंगे 70 चलता है। तो ऐसे ये क्वेश्चन करना था, जैसे स्पीड कम हो रहा है वैसे डिस्टेंस कम होगा, पर ये टू नहीं, आपको 14 करना है तो कर लो, इंटू सेवन कर दो, दैट्स इट. एक्चुअल ये वाला आंसर है, प्रेजेंट ये वाला आंसर है, राइट। अगला सवाल बिल्कुल सेम है। अगर एक बंदा स्पीड 12 की बजाय 15 कर देता है, ज्यादा कर दी अब, तो obviously he will walk more now, तो अभी वो 18 किलोमीटर ज्यादा चलता है। फिर से वही पूछा है, फाइंड द एक्चुअल डिस्टेंस, कैसे निकालेंगे आइए देखते हैं।
यहाँ पे स्पीड क्या की जा रही है, 12 से 15, सॉरी 12 से 18, 18 बोला है ना, तो यहाँ पे डिस्टेंस क्या होगा, सॉरी 15 ही बोला है, 12 से 15 है। सो डिस्टेंस क्या है, वो भी 12 से 15 है। ये गैप कितना दिख रहा है, 3, लेकिन मुझे चाहिए कितना, 18। तो 3 का 18 करने के लिए बस मुझे क्या करना है, इंटू सिक्स कर देना है। तो 12 इंटू सिक्स, एक सेकंड में आप जवाब दे सकते हैं कि पहले कितना चलता था, 72। कितना आसान है, समझ आया कि नहीं? अब इसी क्वेश्चन को थोड़ा मॉडिफाई करके भी दिया जाता है। ऐसा लिख सकता है, पहले तो दोनों स्पीड दी थी ना, अब वो ऐसा कह सकता है कि अगर एक बंदा अपनी स्पीड को रिड्यूस करता है टू द थ्री फोर्थ, तो स्पीड कम की है, अब वो 10 किलोमीटर लेस चलता है, find the distance covered with his normal speed. Normal, actual, usual मतलब पहले वाला ही टाइम पूछा है, पहले वाला ही डिस्टेंस पूछा है। तो स्पीड अगर थ्री फोर्थ की है तो इस केस में ना आप ऐसा कर लेना कि जैसे स्पीड को अज्यूम कर लेना 100 और 100 से आपने की है थ्री फोर्थ, तो ये कितना आ रहा है अगर आप देखो एक तरह से ये आ रहा है 100 से 75, और अगर आप इसे 25 पे कट करोगे तो ये फोर रेशो थ्री आ रहा है। अब देखो आपने 100 लिया, ये आया, और ध्यान से देखो ये तो नंबर में ही दिया था थ्री बाई फोर, यहाँ फोर बाई थ्री, तो इसे डायरेक्टली शॉर्ट में लिख लो कि आपकी स्पीड अगर थ्री फोर्थ हो गई तो नीचे से ऊपर हो गई, ऐसे लिख सकते हो, यानी कि स्पीड सीधा लिख सकते हो। अगर थ्री फोर्थ हुई है ना, अगर आपकी स्पीड थ्री फोर्थ हुई है तो फोर से थ्री हो गई, ऐसा लिख लो, ये थ्री फोर्थ ही तो हो रही है। तो डिस्टेंस पे क्या फर्क पड़ेगा, सेम रेशो में चेंज होगा। और हमें ये गैप कितना चाहिए, हमें ये गैप वन दिख रहा है, लेकिन मुझे टेन करना पड़े तो क्या इशू है, बस टेन से मल्टीप्लाई कर दो और एक्चुअल वाला पहले वाला होता है, आपका आंसर आ जाएगा वेरी सिंपल फोर्टी। आई होप ये कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो ट्रेन है, सेम टाइम पे चलते हैं, दो अलग-अलग स्टेशन से, जो कि 200 किलोमीटर अपार्ट है और ये ऑपोजिट डायरेक्शन से आ रहे हैं, राइट। एक ट्रेन यहाँ से चल रही है, एक ट्रेन यहाँ से चल रही है। अब ये जहाँ पे मिलते हैं, राइट, क्या दिया हुआ है कि when they cross each other, तो वो कहाँ मिलते हैं, one, one hundred ten kilometre from one of the station. तो एक स्टेशन से 110 किलोमीटर दूरी पे ये मिलते हैं, मान लेते हैं यहाँ से, और टोटल इनके बीच में गैप है 200। अगर ये 200 में से 110 दिया है तो बाकी मिल गया 90। तो इसने 110 कवर किया, उसने 90 कवर किया एक तरह से।
आपसे क्वेश्चन क्या पूछा है, what is the ratio of their speed. आपसे पूछा है स्पीड का रेशो क्या होगा, आपसे पूछा है स्पीड का रेशो क्या होगा, वही तो होगा जो इनके डिस्टेंस का है, यही तो सिखाया था। तो इसने 110 कवर किया, इसने 90 कवर किया, तो जो डिस्टेंस का रेशो है वही स्पीड का रेशो है। तो आंसर आ गया 11/9। कितना आसान सवाल था। इधर से इसने 110 कवर किया है, उधर से उसने बाकी का 90 कवर किया है। तो जैसा डिस्टेंस कवर कर रहे हैं वैसी ही तो स्पीड होगी। स्पीड और डिस्टेंस का जो रेशो है वो क्या है, सेम है, राइट। अगला सवाल देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, two trains starts same time from Pune and Delhi and proceed towards each other at 80 and 95 respectively. तो एक ट्रेन पुणे से स्टार्ट हो रही है, एक दिल्ली से स्टार्ट हो रही है, ये 80 की स्पीड पे जा रही है, ये 95 की स्पीड पे जा रही है। क्या लिखा हुआ है, when they meet, when they meet it is found that the first one train will travel 180 kilometre more than the other. कह रहे हैं कि जब ये ट्रेन मिलेंगी ना, मान लेते हैं यहाँ पे मिलेगी, तो जो एक ट्रेन है उसने 180 किलोमीटर ज्यादा कवर किया है दूसरे से। डिस्टेंस की बात कर रहा है, एक ने दूसरे से 180 किलोमीटर ज्यादा कवर किया है। तो आप देखिए कि इनका जो डिस्टेंस है उसका रेशो क्या है, 80 रेशो 95। अगर मैं इसे 5 पे कट कर दूं, राइट, या एक, एक चीज देखिए, डिस्टेंस का जो रेशो आ रहा है वो 80 रेशो 95, यही रेशो होगा ना, क्योंकि ये स्पीड का रेशो है, स्पीड का रेशो ही डिस्टेंस का रेशो होता है, ठीक। अब इनमें जो गैप मुझे दिख रहा है वो 15 दिख रहा है, लेकिन मुझे कितना चाहिए, 180। तो 15 को 180 बनाने के लिए इस बार आपको 12 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि 15 सिक्स होता है 90, ये 90 का भी डबल है, तो 6 दूनी 12 से मल्टीप्लाई करना है। अब आप पहले का भी डिस्टेंस बता सकते हो, उसने 80 इंटू ट्वेल्व कवर किया होगा, और दूसरे का भी बता सकते हो 95 इंटू ट्वेल्व। आपको पता है क्या निकालना है, दोनों सिटी के बीच का डिस्टेंस। तो अब आपको पता है क्या निकालना है, दोनों का एडिशन, क्योंकि इसने कितना कवर किया ये, और इसने कितना कवर किया ये, आपको तो टोटल डिस्टेंस बताना है, तो दोनों को जोड़ देंगे। इसको ऐड कर लीजिए, इसमें से 12 तो आपका कॉमन आ गया, तो 12 इंटू इन दोनों को ऐड करिए अंदर, 80 प्लस 95, ये आपका आंसर आ गया 12 इंटू 175। सो 12 को 175 से करना है तो 100 से अलग कर लीजिए, 70 से अलग कर लीजिए, ये 1200 हो गया और 12 इंटू पिचहत्तर करेंगे तो ये आपका पिचहत्तर को हम लिख सकते हैं 300 बटा चार, तो ये 900 और हो जाएगा। टोटल ऐड करके आपके पास आ रहा है 2100, ये डिस्टेंस आ गया। था ना बढ़िया क्वेश्चन, समझ में आया कि नहीं आया? तो चलिए अगला क्वेश्चन है रेस के ऊपर और इसका आंसर मुझे आपने कमेंट में बताना है। कोशिश करिए इसे करने की। इस एक स्कूल में मोहन एंड गोविंद रेस में पार्टिसिपेट करते हैं, रेशो जो है उनकी स्पीड का 5 और 7 है। तो ध्यान दीजिएगा जो रेशो स्पीड का है वही डिस्टेंस का होगा, मतलब ये अगर 5 चलेगा तो वो 7 चलेगा, ऑब्वियसली दूसरा वाला जीत जाएगा। और यही बोला है आगे कि जो पहला वाला है वो हार जाता है बाय 360 मीटर, तो गैप दिया हुआ डिस्टेंस का और डिस्टेंस का रेशो वही होता है जो स्पीड का होता है। तो कोशिश करिएगा ये बताने की कि what is the length of track, what is the length of track और गैप दिया हुआ है 360 मीटर। आपको ये ट्रैक की लेंथ किलोमीटर में बतानी है, ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, कोशिश करिए इसका आंसर निकालने की, कमेंट में बताइएगा। सो आई होप ये सेशन आपको अच्छा लग रहा होगा, ये कंसेप्ट बताइएगा कैसा लगा ये सेशन। और आपको अगर किसी एक पर्टिकुलर टाइप में, टॉपिक में दिक्कत है, प्रॉब्लम है, तो वो भी बताइए किस टाइप में आपको ज़्यादा इशू आते हैं ताकि हम वो ले पाएँ। स्टूडेंट्स अगर आप हमारे बेस्ट ऑनलाइन कोर्सेज लेना चाहते हैं तो जल्दी से ले लीजिए, बिकॉज हमारे नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं और ये कूपन कोड है के एस लाइव, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा। हमारा बैंक और SSC का नेक्स्ट बैच 3 स्टार्ट हो चुका है और ये क्लोज हो रहा है 26 मई को। इससे पहले आप एडमिशन ले लीजिए इसमें। ऐसे ही अगर आप सिर्फ बैंक लेना चाहते हैं तो बैंक भी ले सकते हैं, 26 मई को क्लोज हो रहा है। और हमारा SSC का जो न्यू बैच है वो स्टार्ट हो रहा है 30 मई से, तो आप जल्दी से एनरोल कर लीजिए किसी में भी कॉम्बो में, बैंक या फिर SSC. अगर आप सिर्फ क्वांट का कोर्स लेना चाहते हैं तो वो भी अवेलेबल है। इन सब के लिए सेम कूपन कोड आपको मिल जाएगा। आई होप ये सेशन आपको अच्छे लग रहे होंगे, राइट। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन आपको दबाना है। मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए के एस लाइव आपको यूज़ करना है। आप मुझसे जुड़ना चाहें तो इस टेलीग्राम चैनल पे जुड़ सकते हैं। तो अपना जो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा वो बताइएगा और कौन से टॉपिक में आपको ज़्यादा दिक्कत है वो भी बताइएगा। थैंक यू. नेक्स्ट मिलते हैं फिर से 10 बजे सेम सीरीज़ में। Thank you.
StudyIQ Bank and SSC शुरुआत से सफलता तक।